Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ सूजी की खीर की रेसिपी शेयर करूंगी। ये सूजी की खीर 10 से 15 मिनट में बन जाती है, वो भी बहुत लाजवाब और बहुत टेस्टी बनती है। बहुत आसानी के साथ बहुत कम टाइम में अगर आपके घर में कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो आप इसे बना सकते हो। आपने चावल की खीर तो कई बार बनाई होगी, एक बार इस खीर को बनाकर ज़रूर देखिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इस खीर को बनाना शुरू करते हैं। सूजी की खीर बनाने के लिए सबसे पहले कोई कढ़ाई या पैन ले लेंगे, उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून के जितना घी। तो मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है, आप चाहें तो घी की जगह ऑयल भी ले सकते हैं। घी जब हल्का सा गर्म हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, तो फिर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी किशमिश ली है, टू टेबल स्पून कद्दू के बीज लिए हैं, छः से सात बादाम लिए हैं, एक टेबल स्पून चिरौंजी और छः से सात ही मैंने यहाँ पर काजू लिए हैं, जिन्हें मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के कोई भी ले सकते हो, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। आप इसमें सिर्फ नारियल भी कट करके या फिर ग्रेटर से ग्रेट करके डाल सकते हैं। अब हम इन सभी को फ्राई करेंगे। ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से फ्राई करने से इसमें जो कच्चापन होता है वो ख़त्म हो जाता है और इसमें से फिर बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और खाने में भी ये बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी हो जाते हैं। अब देखिए, मैंने इन ड्राई फ्रूट्स को जो है 25 से 30 सेकंड के लिए जो है फ्राई कर लिया है। किशमिश भी अब अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इन्हें और ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, इन्हें निकाल लेंगे। ज़्यादा फ्राई करने से ये जल जाते हैं और टेस्ट में भी इनके कड़वाहट आ जाती है। इन्हें निकालने के बाद अब हम इन्हें साइड में रखेंगे। अब हम इसी पैन में एक टेबल स्पून घी और डालेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे सूजी। तो मैंने यहाँ पर आधा कप सूजी ली है, ये बारीक वाली सूजी है। आप बारीक वाली सूजी की जगह यहाँ पर मोटी वाली सूजी भी ले सकते हैं। सूजी को हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। सूजी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका कच्चापन ख़त्म हो तब तक ही हम इसे भूनेंगे। सूजी का कलर जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन हमें बिल्कुल नहीं करना है, बस हल्का सा गोल्डन कलर हो जाए, बस हम इतना ही सूजी को भूनेंगे। अब देखिए, सूजी को भूनते हुए जो है दो से तीन मिनट हो गए हैं। सूजी का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है भुनने की। अब जब सूजी अच्छी तरह से भून गई है तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पर ये एक लीटर दूध लिया है। ये दूध ठंडा नहीं है, मैंने इस दूध को जो है हल्का सा गर्म करके इसमें डाला है। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म भी दूध हमें इसमें नहीं डालना है, हल्का गर्म ही दूध हम इसमें डालेंगे। आप भी जब सूजी में दूध ऐड करें तो दूध को पहले हल्का गर्म करके इसमें डालें। दूध को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, सारा दूध एक साथ नहीं डालिएगा। अब हम इसे मिला देंगे। इसे हम तब तक मिलाएंगे जब तक इसमें जो भी लम्स हैं वो ख़त्म नहीं हो जाते हैं। इसे मिलाने के बाद बाकी का बचा दूध भी इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि इसमें उबाल नहीं आने लग जाता है।
अब देखिए इसमें अच्छी तरह से उबाल आने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे शक्कर। तो मैंने यहाँ पर ये एक कप शक्कर डाली है। शक्कर जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से एक कप से कम या फिर एक कप से थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन आधा कप सूजी और एक लीटर दूध के साथ एक कप शक्कर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। शक्कर डालने के बाद अब हम इसे चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दस से पंद्रह मिनट में ये खीर बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए पहले से कोई ख़ास तैयारी नहीं करनी पड़ती। जब भी कभी आपका अचानक से कुछ मीठा खाने का मन करने लगे तो आप इसे फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही जल्दी और बहुत टेस्टी ये खीर बनकर तैयार होती है। इसे चार से पाँच मिनट पकाने के बाद अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे वो इसमें डालेंगे। तो मैं सारे नहीं डाल रही हूँ, थोड़े से बचा लेंगे, बाद में गार्निशिंग में इस्तेमाल करेंगे। अच्छी तरह से मिला देंगे। इस पॉइंट पर आप इसमें हरी इलायची का पाउडर ऐड कर सकते हो अगर आप हरी इलायची का फ्लेवर पसंद करते हैं तो, नहीं तो आप इसमें जो है केवड़ा एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए सूजी जो है बहुत अच्छे से फूल चुकी है, खीर में गाढ़ापन भी आ गया है। तो बस हम इससे ज़्यादा खीर को नहीं पकाएंगे क्योंकि खीर जैसे जैसे ठंडी होने लगती है ये काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। आप इस सूजी की खीर को ठंडा या गर्म कैसे भी सर्व करें, दोनों ही तरह से ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त और लाजवाब सूजी की खीर बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आप इस सूजी की खीर को बहुत कम टाइम में बहुत आसानी के साथ बना सकते हो और बहुत ही टेस्टी जो है ये खीर बनकर तैयार होती है। तो आप इस सूजी की खीर की रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।